हेलो दोस्तो माबारत में ये तो आपने देखा ही होगा येक्स और युदिस्टर का संवाद होता है येक्स युदिस्टर से कुछ प्रशन करते हैं और युदिस्टर उनके उत्तर देते हैं इससे पहले और बाद में क्या हुआ वो तो सब जानते ही हैं किन्तु अगर आप गोर करेंगे यक्स ने जो भी परसन युदिस्टर से पूछे थे और युदिस्टर ने जो जवाब दिये थे उनकी महानता आज भी है अर्थात महाबारत में यक्स और युदिस्टर के समवाद के जरिये मानव जीवन के लिए कोसिस की गई है कि उसके लिए क्या सही है क्या गलत है आज की इस वीडियो में हम आपको यक्स युदिस्टर के जरिये मानव जीवन के छिपेवे कुछ गुन रहस्यों के बारे में बताएंगे जिसे हर जन्मानस को अवस्य जानना चाहिए तो आईए सुरू करते हैं यक्स युदिस्टर का समवाद उस समय का है जब पांडव द्रोपदी सहित दुरूत कीड़ा में अपना सब कुछ गवानी के बाद 12 वर्ष के वनवास के दोरान एक वन से दूसरे वन में अपने चारों भाईयों और पतनी द्रोपदी सहित बटक रहे थे एक दिन की बात है पांचों पांडव और द्रोपदी चलने के कारण काफी ठक चुके थे और उन लोगों को प्यास भी लगी थी किन्तु वहाँ दूर दूर तक जल का कोई विश्त्रोत दिखाई नहीं दे रहा था ऐसे में युदिस्टर ने अपने छोटे भाई नकुल से कहा नकुल जरा पेड़ पर चड़ कर देखो कहीं कोई जला से दिखाई तो नहीं दे रहा है तब नकुल ने पेड़ पर चड़ कर देखा तो उसे जला से तो नहीं दिखाई दिया किन्तु उसने युदिस्टर से कहा बैया जल तो नहीं दिख रहा है किन्तु जल की किनारे उगने वाले पेड़ पोदे दिखाई जरूर दे रहे हैं हो नहो वहां कोई जला से अवस्य हो तब युदिस्टर ने कहा नकुल तुम जाओ और जाकर देखो अगर कोई पानी का स्तरोत मिलता है तो पानी ले आओ अपने जेस्ट भाई का आदेश पाते ही नकुल जल लाने चल पड़े और दर्शको उसके बाद क्या हुआ ये तो आप सब को मालूम ही है अब एक के बाद एक सभी भाई पानी लेने जा चुके थे और लोट कर नहीं आए फिर युदिस्टर अपने भाईयों की खोज में उस जलासे की और निकल पड़ा परंतो कुछ देर बाद जब उस जलासे के नजदीक पहुँचा तो उन्होंने देखा कि उनके चारों पानी में कोई विश मिला दिया हो अर्थात गांधार नरेश सकुनी का ये कोई कराधरा हो फिर उन्होंने इस रोवर के पानी पीने का निष्चे किया और जल में उतरे पानी में परवेस करते ही उनके कानों में आकासवानी सुनाई दी एक बगुले ने कहा कि मैंने तुमा आका सुआनी सोन युधिस्टर बोले मैं पूछता हूँ आप कौन है ये काम किसी साधारन पक्सी का नहीं है क्योंकि बड़े बड़े युधों में देवताराक्सस आदे भी उन्हें नहीं अरा सके उन्हें प्राजीत कर आपने अदभूत प्राकरम का परदर्सन किया है ही पैचाना मैं बगुला नहीं बलकि एक्स हूँ उसके बाद युधिस्टर उस विशाल व्रक्ष के नजदीक चले गए जहां वे बैठा था फिर एक्स ने कहा युधिस्टर मैंने तुम्हारे इन भाईयों को जल पीने से बार बार रोका था फिर भी ये बल पूर्वक ज ले जाना चाहते थे इसलिए मैंने इने मार डाला युधिस्टर अगर तुम्हें अपने परान बचाने की इच्छा हो तो पहले मेरे इन पर्षनों का उतर दो ये सुनकर युधिस्टर बोले हे येक्स महाराज मैं आपके दिकार की वस्तु को नहीं ले जाना चाहता मैं अ प्रत्वी से भारी क्या है तो युधिस्टर ने कहा माता फिर येक्स ने पूछा आकास से उंचा कौन है युधिस्टर ने कहा पिता फिर येक्स ने पूछा पवन से भी अधिक तिवरगती किसकी है युधिस्टर ने कहा मन की येक्स ने पूछा संख्या में तिनकों से अ मित्र कौन है युदिस्टर ने जबाब दिया दान यक्स ने पूछा कि दान धरम यस स्वर्ग और सुख का मुखेस्थान क्या है तो युदिस्टर ने जबाब दिया धरम का मुखेस्थान दक्सता है और यस का मुखेस्थान दान है स्वर्ग का मुखेस्थान सत्य है और सु उसे की आत्मा क्या है युदिस्टर ने जबाब दिया पुत्र यक्स ने पूछा कि जगत को किस वस्तु ने ढख रखा है युदिस्टर ने कहा एग्यान ने फिर यक्स ने पूछा आलस से क्या है युदिस्टर ने जबाब दिया करम ने करना आलस से है यक्स ने पूछा सु जो मन का मैल धो दे यक्स ने पूछा काजल से भी अधिक काला क्या है युदिष्टर ने जवाब दिया कलंक यक्स ने पूछा लोक में स्रेष्ट धरम क्या है युदिष्टर ने जवाब दिया दया स्रेष्ट धरम है यक्स ने पूछा किसको वस में रखने से सोक नहीं होता युदिष्टर ने जबाब दिया मन को वसमे रखने से सोक नहीं होता युदिष्टर ने पूछा लज्जा क्या है युदिष्टर ने जबाब दिया ना करने योगे काम से दूर रहना लज्जा है युदिष्टर ने पूछा दया क्या है युदिष्टर ने जबाब दिया सब के सुख की इच्छा करना दया है राष्टर की मरत्यू का कारण क्या है युदिष्टर ने जबाब दिया एराजकता येक्स ने पूछा सबसे बड़ा आस्चरिये क्या है युदिस्टर ने जवाब दिया सबसे बड़ा आस्चरिय ये है कि हर व्यक्ति ये जानता है कि मरत्यु जीवन का अंतिम सत्य है फिर भी यही सोचता है कि उसके जीवन का अंतिम सत्य मरत्यु नहीं तब यक्स ने कहा भारत्स रेस्ट तुमने मेरे सारे परशनों के ठीक उतर दिये हैं इसलिए इन चारों बाईयों में से एक को चाहो वो जीवित हो सकता है तब युदिश्टर ने कहा येक्स यदिन में से एक ही जीवित हो सकता है तो मैं अपने प्री एनुज नकुल को जीवित देखना चाहता हूँ तब येक्ष ने कहा हे कुंती नंदन भीम और अर्जुन जैसे महान योधाओं को छोड़ कर तुमने नकुल के जीवित होने की ही इच्छा क्योंकि युदिस्टर ने कहा कि मेरे लिए माता कुंती और मादरी में कोई अंतर नहीं मैं दोनों माताओं को सम्मान भाव से देखता हूँ इसलिए मैंने सोचा माता कुंती का एक उत्र मैं तो जीवित हूँ और माता मादरी का भी एक उत्र जीवित हो जाए तो अच्छा है जीवित करना चाहोगे तो यूधिस्टर ने उत्तर दिया सहदेव को तब यक्ष ने कहा एक उन्तिन अंदन मैं तुम्हारे सारे परशनों से अतिप्रशन हूँ और तुम्हें तुम्हारे सारे बाहि जीवित मिलेंगे तो दोस्तों ये थी उदिस्टर और येक्स की कहाने और आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक्यू सो मच